मुशी प्रेमचंजी द्वारा लिखे एक बहुत ही शांदार कहानी बड़े भाई सहाब मेरे भाई सहाब मुझसे पात साल बड़े थे लेकिन केवल तीन दरजे आगे उन्होंने भी उसी उमर में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था लेकिन तालीम जैसे महत्व के मामले में वे जल्दबाल जी से काम नेना पसंद ना करते थे इस भावना के बुनियाद खुब मजबूत डालना चाहते थे जिस पर आलिशान महल बन सके एक साल का काम दो साल में करते थे कभी-कभी तीन साल भी लग जाते थे बुनियाद ही पुक्ता ना हो तो मकान कैसे पायदार बने मैं छोटा था वे बड़े थे मेरी उम्र नौ साल की थी वे चौदा साल के थे उन्हें मेरी तभी और निगरानी का पूरा जन्म से दधिकार था और मेरी शालीनता इसी में थी कि उनकी हुक्म को कानून समझो वे सुभाव से बड़े अध्याशिल थे हरदम किताब खोले बैठे रहते और शायद दिमाग को आराम देने के लिए कभी कॉपी पर कभी किताब के हाशियों पर चुणियों, कुटों, बिल्यों की तस्मीरे बनाया करते थे कभी-कभी एक ही नाम या शब्द या वाक के दस-बीस बार लिख डालते कभी एक शेर को बार-बार सुन्दर अक्षर में नकल करते कभी ऐसी रचना करते जिसमें ना कोई अर्थ होता है ना कोई सामंजस से मसलन एक बार उनकी कॉपी पर मैंने यह अबारत देखे स्पेशल अमीना भाईयों भाईयों दरसल भाई-भाई राधिश्याम, श्रीयुत राधिश्याम, एक घंटे तक इसके बाद एक आदमी का चेहरा बना हुआ था मैंने चेश्टा की कि इस पहेली का कोई अर्थ निकालू लेकिन आसफल रहा और उनसे पूछने का साहस न हुआ वह नवी जमात में थे, मैं पांचवी में उनकी रचनाओं को समझना मेरे लिए छोटा मू बड़ी बात थी मेरा जी पढ़ने में बिल्कुल ना लगता था एक घंटा भी किताब लेकर बैठना पाहड था मौका पाते ही हॉस्टल से निकल कर मैदान में आ जाता और कभी कंकरियां उचालता, कभी कागस की तितलियां उडाता और कहीं कोई साथ ही मिल गया तो पूछना ही क्या कभी चार दिवारी पर चड़कर नीचे कूद रहे हैं कभी फाटक पर सवार उसे आगे पीछे चलाते हुए मोटर कार का आनंद उठा रहे हैं लेकिन कमरे में आते ही भाई साथ का रौदरो रूप देकर प्रांट सूख जाते उनका पहला सवाल होता, कहां थे? हमेशा यही सवाल इसी ध्वनी में पूछा जाता था और इसका जवाब मेरे पास केवल मौन था ना जाने मूँ से यह बात क्यों न निकलती कि जरब बहर खिल रहा था मेरा मौन कह देता था कि मुझे अपना प्राद सुईकार है और भाई साब के लिए इसके सिवा और कोई इलाज ना था कि इसने और रोश से मिले हुए शब्दों में मेरा सतकार करें इस तरह अंग्रेजी पढ़ोगे तो जिन्दगी भर पढ़ते रहोगे और एक हर्फ ना आएगा अंग्रेजी पढ़ना कोई हसी खेल नहीं है कि जो चाहे पढ़ ले नहीं एरा गेरा नत्थू कहरा सभी अंग्रेजी के विद्वान न हो जाती यहां रात दिन आखे फोडनी पड़ती है और खून जलाना पड़ता है तब कहीं ये विद्वा आती है और आती क्या है हां कहने को आ जाती है बड़े बड़े विद्वान भी शुदंग्रेजी नहीं लिख सकते बोलना तो दूर रहा और मैं कहता हूँ तुम कितने घोंगा हो कि मुझे देखकर भी सबक नहीं लेते मैं कितनी मेहनद करता हूँ तुम अपनी आखों से देखते हो अगर नहीं देखते हैं तो ये तुमारी आखों का कुसूर है तुम्हारी बुद्धी का कुसूर है इतने मेले तमाशे होते हैं मुझे तुमने कभी देखने जाते देखा है रोज ही किरकेट और हाकी मैच होते हैं मैं पास नहीं फटकता हमेशा पढ़ता रहता हूं उस पर भी एक एक दरजे में दो दो तीन-तीन साल पढ़ा रहता हूं फिर तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यो खेल कूद में वक्त गवा कर पास हो जाओगे मुझे तो दो ही तीन साल लगते हैं तुम उम्र भर इसी दरजे में पढ़े सड़ते रहोगे अगर तुम्हें इस तरह उम्र गवानी है तो बहतर है घर चले जाओ और मजे से गुली डंडा खेलो दादा की गाड़ी कमाई के रुपे क्यों वरबात करते हो मैं ये लताड सुनकर आशू बहाने लगता जवाब ही क्या था अपराथ तो मैंने किया लताड कौन से है भाई सहाब उप्तेश की कलामें ने पुड़ थे ऐसी ऐसी लगती बाते कहते ऐसे ऐसे सुकती बाण चलाते कि मेरे जिगर के टुकडे टुकडे हो जाते और हिम मत छोड़ जाती इस तरह जान तोड़कर मेहनत करने की शक्ती में अपने में ना पाता था और उस निराशा में जरा देर के लिए मैं सोचने लगता क्यों ना घर चला जाओ जो काम मेरे बूते के बहार है उसमें हाट डाल कर क्यों अपनी जिंदगी खराब करूँ मुझे अपना मूर्ख रहना मंजूर था लेकिन उतनी मेहनत मुझे तो चक्कर आ जाता था लेकिन घंटे दो घंटे बाद निराशा के बादल फट जाते और मैं इरादा करता कि आगे से खूब जी लगा कर पढ़ूँगा चटपट एक टाइम टेबिल बना डालता बिना पहले से नक्षब बनाए बिना कोई स्कीम तयार की एक काम कैसे शुरू करूँ टाइम टेबिल में खेल कुद की मत बिलकुल उड़ जाती प्राता काल उठना छे बजे मूहा दोना नाश्टा कर पढ़ने बैठ जाना छे से आठ तक अंग्रेजी आठ से नौ तक हिसाब नौ से साड़े नौ तक इतिहास फिर भोजन और स्कूल साड़े तीन वजे स्कूल से वापस होकर आदा घंटा आराम चार से पाच तक भुगोल पाच से छे तक ग्रामर आदा घंटा ओस्टल के सामने टहलना साड़े छे से साथ तक अंग्रेजी कंपोजिशन फिर भोजन करके आठ से नौ तक अनुवाद नौ से दस तक हिंदी दस से ग्यारा तक विविद्विश है फिर विश्राम मगर टाइम टेबिल बना लेना एक अलग बात है और उस पर अमल करना दूसरी बात पहले ही दिन से उसकी अवेलना शुरू हो जाती मैदान की वे सुखद हरियाली हवा के वे हलके हलके जोंकी फुटबॉल की उच्छल कूद कबड़ी के वे दाउं खात बॉली बॉल की वे तेजी और फूरती मुझे अग्यात और अनिवारे रूप से खीच ले जाती और वहां जाते ही मैं सब कुछ भूल जाता वे जान लेवा टाइम टेबिल वे आख फोन पुस्त के किसी की याद न रहती और फिर भाई साब को नसीहत और फजियत का अवसर मिल जाता मैं उनके साये से भागता उनकी आखों से दूर रहने की चेश्टा करता कमरे में इस तरह दबे पाउं आता कि उन्हें खबर ना हो उनकी नजर मेरी और उठी और मेरे प्राण निकले हमेशा सिर पर एक नंगी तलवार सी लटकती मालूम होती फिर भी जैसे मौत और विपत्ती के बीच में भी आदमी मोह और माया की बंदन में जकड़ा रहता है मैं फटकार और घुड़कियां खाकर भी खेल कूद का तरिसकार न कर सकता साला ना इम्तिहान हुआ भाई साब फेल हो गए मैं पास होगया और दरजे में प्रथम आया मेरे और उनके बीच किवल दो साल का अंतर रह गया जी में आया भाई साब को आड़े हातों लूँ आपकी वे घुरत पस्या कहा गई मुझे देखे मज़े से खिलता भी रहा और दरजे में अवल भी हूँ लेकिन वे इतने दुखी और उदास थे कि मुझे उनसे दिली हमदर्दी हुई और उनके घाव पर नमक छड़ेकने का विचार ही लज्जा इस पर जान पड़ा हाँ अब मुझे अपने उपर कुछ अभिमान हुआ और आत्मसमान भी पड़ा भाई साब का वहरोब मुझे पर ना रहा आजादी से खेल कूत में शरीक होने लगा दिल मजबूत था अगर उन्होंने फिर मेरी फजियत की तो साफ कह दूँगा आपने अपना खुण जला कर कौन सा तीर मार लिया मैं तो खेलते कूते दरजे में अवल आ गया जबान से ये हेकड़े जताने का साहसना होने पर भी मेरे रंग ढंग से साफ जाहिर होता था कि भाई साब का वह आतां का मुझे पर नहीं है भाई साब ने से भाप लिया उनकी सहज बुद्धी बड़ी तीवर थी और एक दिन जब मैं भोर का सारा समय गुली रंडे की भेट करके ठीक भोजन के समय लोटा तो भाई साब ने मनों तलवार खेचली और मुझे पर तूट पड़े देखता हूँ इस साल पास हो गया और दरजे में अवल आ गया तो तुम्हें दिमाग हो गया है मगर भाई जन घमन तो बड़े बड़े का नहीं रहा तुमारी क्या हस्ती है इतिहास में रावण का हाल तो पड़ा ही होगा उसके चरितर से तुमने कौन सा अपदेश लिया या यों ही पड़ गए महज इमतिहान पास कर लेना कोई चीज नहीं असल चीज है बुद्धी का विकाज जो कुछ पड़ो उसका अभिप्राय समझो रावण भूमंडल का स्वामी था ऐसे राजाओं को चक्रवर्ती कहते है आजकल अंग्रेजों के राजी का विस्तार बहुत बड़ा हुआ है पर इन्हें चक्रवर्ती नहीं कह सकते संसार में अनेको राष्ट अंग्रेजों का आधिपत्य सुईकार नहीं करते बिल्कुल स्वाधीन है रावन चक्रवर्ती राजा था संसार के सभी महीप उसे कर देते थे बड़े बड़े देवता उसकी गुलामी करते थे आग और पानी के देवता भी उसके दास थे मगर उसका अंत क्या हुआ घमण ने उसका नाम निशान तक मिटा दिया कोई उसे एक चिलुप पानी देने वाला भी ना बचा आदमी जो कुकर्म चाहे करे पर अभिमान न करे इतराए नहीं अभिमान किया और दीन दुनिया से गया शेतान का हाल भी पड़ा ही होगा उसे ये अभिमान हुआ था कि इश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं अंत में ये हुआ कि स्वर्ग से नरक में ढखेल दिया गया शाहेर उम ने भी एक बर अहंकार किया भीक मांग मांग कर मर गया तुमने तो अभी केवल एक दरजा पास किया और अभी से तुमारा सिर फिर गया तब तो तुम आगे बढ़ चुके है यह समझ लो कि तुम अपनी महनत से नहीं पास हुए अंधे के हाथ बटेर लग गई मगर बटेर केवल एक बार हाथ लग सकती है बार बार नहीं कभी कभी गुली डंडे में भी अंधा चोट निशाना पढ़ जाता है उससे कोई सफल खिलाडी नहीं हो जाता सफल खिलाडी वै है जिसका कोई निशाना खाली न जाए मेरे फेल होने पन न जाओ मेरे दरजे में आओगे तो दातों पसी न आ जाएगा जब अलजबरा और जमेटरी के लोहे के चने चबाने पढ़ेंगे और इंगलिस्तान का इतिहास पढ़ना पढ़ेगा बादशाहों के नाम याद रखना आसान नहीं आठाठ हेनरी ही गुजरे हैं कौन सा काण किस हेनरी के समय हुआ क्या ही याद कर लेना आसान समझते हो हेनरी साथ में की जगे हेनरी आठवा लिखा और सब नंबर गायम, सफाचट, सिफर भी न मिलेगा सिफर भी हो किस खयाल में दरजनों तो जेमस हुए, दरजनों विलियम, कौनी और चाल्स दिमाग चक्कर खाने लगता है आंधी रोग हो जाता है इन अभागों को नाम भी न जुड़ते थे एक ही नाम के पीछे दोयम, सोयम, चहारूम, पंजम लगाते चले गए मुझ से पूछते तो दस लाख नाम बता देता और जमेट्री तो बस खुदा की पना है अब आजा की जगे आजाबा लिख दिया और सारे नंबर कट गए कोई इन निर्दई मुम तहीनों से नहीं पूछता कि आखिर आबाजा और आजाबा में क्या फर्क है और व्यर्थ की बात के लिए क्यों चहतरों का खून करते हो दाल भात रोटी खाई या भात दाल रोटी खाई इसमें क्या रखा है मगर इन परिक्षकों को क्या परवा वहत तो वही देखते हैं जो पुस्तक में लिखा है चाहते हैं लड़के अक्षा रक्षा रड़ डाले और इसी रटंत का नाम शिक्षा रख छोड़ा है और आखर इन बेसिर पैर की बातों को पढ़ने से क्या फाइदा इस रेखा पर वह लंब गिरा दो तो आधार लंब से दुगना होगा पूछिए इस से प्रयोजन दुगना नहीं चोगना हो जाए या आधा ही रह जाए मेरी बला से लेकिन परिक्षा में पास होना है तो यह सब खुराफात याद करनी पड़ेगी कह दिया समय की पावंदी पर एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम नहो अब आप कौपी सामने खोले कलम हाथ में लिए उसके नाम को रोईए कौशनता की समय की पावंदी बहुत अच्छी बात है इस से आदमी के जीवन में सैयम आ जाता है दूसरों का उस पर इसने होने लगता और उसके कारोबार में उन्नती होती है लेकिन इस जरासी बात पर चार पन्ने कैसे लिखे जो बात एक वाक्य में कही जा सके उसे चार पन्ने में लिखने की क्या जरूरत मैं तो इसे हिमाकत समझता हूँ यह तो समय की किफायत नहीं, बलकि इसका दुरपयोग है कि व्यर्थ में किसी बात को ठूस दिया जाए हम चाहते हैं आदमी को जो कुछ कहना हो, चटपट कह दे और अपनी रहा ले मगर नहीं, आपको चार पन्ने रंगने पढ़ेंगे, चाहें जैसे लिखें और पन्ने भी पूरे फुल स्केप आकार के, यह छात्रों पर अत्याचार नहीं तो और क्या है अनर्थ तो यह है कि कहा जाता है संक्षेप में लिखो, समय की पावंदी पर संक्षेप में एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम ना हो ठीक, संक्षेप में चार पन्ने हुए नहीं शायद तो सो दो सो पन्ने लिखवाते तेज भी दोड़े और धीरे-धीरे भी उल्टी बात है या नहीं बालक भी इतनी सी बात समझ सकता है लेकिन इन अध्यापकों को इतनी तमीज भी नहीं उस पर दावा है कि हम अध्यापक है मेरे दरजे में आओगे लाला तो ये सारे पापड बेलने पड़ेंगे और तब आटे दाल का भाव मालूम होगा इस दरजे में अववल आ गए हो तो जमीन पर पाव नहीं रखते इसलिए मेरा कहना मानिये लाग फेल हो गया हूँ लेकिन तुमसे मड़ा हूँ संसार का मुझे तुमसे ज्यादा अनुभाव है जो कुछ कहता हूँ उसे गिरे बांदिये नहीं पचता येगा स्कूल का समय निकट था नहीं इश्वर जाने या अब देश माला कब समापत होती भोजन आज मुझे निस्वात से लगा जब पास होने पर ये तरिसकार है तो फिल हो जाने पर दुशायत प्राण ही ले लिए जाए भाई साहब ने अपने दर्जे की पढ़ाई का जो भेंकर चितर खीचा था उसने मुझे बहबीत कर दिया कैसे स्कूल छोड़कर घर नहीं भागा यही ताज्यूब है लेकिन इतने तिरसकार पर भी पस्तकों में मेरी आरूची जियों की त्यों बनी रहे खेल कूट का कोई अफसर हाथ से ना जाने देता पढ़ता भी था मगर बहुत कम बस इतना कि रोज का टास्क पूरा हो जाए और दरजे में जलील ना होना पड़े अपने उपर जो विश्वास पैदा हुआ था वैं फिर लुप्त हो गया और फिर चोरों का सा जीवन कटने लगा फिर सालाना इम्तेहान हो गया कुछ ऐसा सैयोग हुआ कि मैं फिर पास हुआ और भाई साब फिर फेल हो गया मैंने बहुत मेहनत ना की पर ना जाने कैसे दरजे में अवल लागया मुझे खुद अचरज हुआ भाई साब ने प्रणान तक परिश्रम किया कोर्स का एक एक शब्द चाट गये थे दस बजे रात तक इधर चार बजे भोर से उधर छे से साड़े नो तक स्कूल जाने के पहले मुद्रा कांती ही नो गई थी मगर विचारे फेल हो गए मुझे उन पर दया आती थी नतीजा सुनाया गया तो वह रो पड़े और मैं भी रोने लगा अपने पास होने वाली कुशी अधूरी हो गई मैं भी फेल हो गया होता तो भाई साब को इतना दुख ना होता लेकिन विधी की बात कौन टाले मेरे और भाई साब के बीच में अपके वल एक दरजे का अंतर है क्या मेरे मन में कुटिल भावना ओदय हुई कि कहीं भाई साब एक साल और फेल हो जाए तो मैं उनके बराबर हो जाऊ फिर वैक के साधार पर मेरी फजियत कर सकेंगे लेकिन मैंने इस कमीने वचार को दिल से बलपूरवक निकाला आखिर वै मुझे मेरे हित की विचार से ही डाटते हैं मुझे उस वक्त अपरिये लगता है अवश्य मगर यह शायद उनके उपदेश्यों का ही असर हो कि मैं दनादन पास होता जाता हूँ और वो भी इतने अच्छे नंबरों से अब भाई साब बहुत कुछ नर्म पड़ गए थे कई बार मुझे डाटने का अफसर पाकर भी उन्होंने धीरत से काम लिया शायद अवे खुद समझने लगे थे कि मुझे डाटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा या रहा तो बहुत कम मेरी सोचंदता भी बड़ी मैं उनकी सहिशनता का अनुचित लाब उठाने लगा मुझे कुछ ऐसी धारना हुई कि मैं तो पास ही हो जाऊंगा पढ़ू या ना पढ़ू मेरी तकदीर बलवान है इसलिए भाई साब की डर से जो थोड़ा बहुत पढ़ लिया करता था वह भी बंद हुआ मुझे कन कोई ये उड़ाने का नया शौक पैदा हो गया था अब सारा समय पतंग बाजी की ही भेट होता था फिर भी मैं भाई साब का अदब करता था और उनकी नजर बचा कर कन कोई ये उड़ाता था माज़ा देना, कन्ने बांधना, पतंग टूर्णामेंट की तयारियां आदी समस्त समस्यां अब गुपतो रूप से हल की जाती थी भाई साब को ये संध्ये ना करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी नजरों से कम हो गया है एक दिन संध्या समय होस्टल से दूर मैं एक कनकौवा लोटने बेताहशा दोड़ा जा रहा था आखें आसमान की ओर थी और मन उस आकाश गामी पतिक की ओर जो मन गती से जूमता पतन की ओर चला जा रहा था मानो कोई आत्मा स्वर्ग से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ग्रहन करने जा रही हो बालकों की एक पूरी सेना लग गई और जहाड़दार बांस लिया उनका स्वागत करने को दोड़िया रही थी किसी को अपने आगी पीछे की खबर ना थी सभी मानोस पतंग के साथ ही आकाश में उड़ रहे थे जहां सब कुछ समतल है ना मोटर कारे हैं ना ट्रॉम ना गाड़िया सहसा भाई साब से मेरी मुट भेड हो गए जो शायद बाजार से लोट रहे थे उन्होंने वही मेरा हाथ पकड़ लिया और उगर भाव से बोले इन बाजारी लॉंडों के साथ धेले के कनकोवे के लिए दोड़ते तुम्हें शरम नहीं आती तुम्हें इसका भी कुछ लिहाज नहीं कि अब नीची जमात में नहीं हो बलकि आठवी जमात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दर्जा नीचे हो आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजीशन का ख्याल करना चाहिए एक जमाना था कि लोग आठवा दरजा पास करके नायब तहसीलदार हो जाते थे मैं कितने ही मिड लल्चियों को जानता हूँ जो आज अबल दरजे के डिप्टी मजिस्ट्रेट और सुप्रिटेंडनेंट है कितने ही आठवी जमात वाले हमारे लीडर और समाचार पत्रों के संपाधक है बड़े बड़े विद्वान उनकी मातहती में काम करते हैं और तुम उसी आठवे दरजे में आकर बाजारी लॉंडो के साथ कनकोई के लिए दोड़ रहे हो मुझे तुमारी इस कम अकली पर दुख होता है तुम जहीन हो इसमें शक नहीं लेकिन वे जहन किस काम का जो हमारे आत्म गौरब के हत्या कर डाले तुम अपने दिन में समझते होंगे मैं भाई साप से मैज एक दरजा नीचे हूँ और अब उन्हें मुझे को कुछ कहने का हक नहीं लेकिन यह तुमारे गलती है मैं तुमसे पात साल बढ़ा हूँ और चाहें आज तुम मेरी ही समात में आ जाओ और परिक्षकों का यही हाल है तुनी संदे अगले साल तुम मेरे सम का अक्ष हो जाओगे और शायद एक साल बाद तुम उससे आगे निकल जाओ लेकिन मुझ में और तुम में जो पात साल का अंतर है उसे तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता मैं तुमसे पात साल बढ़ा हूँ और हमेशा रहूँगा मुझे दुनिया का और जिंदिगी का जो तजूर्बा है तुम उसकी बराबरी नहीं कर सकते चाहे तुम में, डीफिल और डीलिट ही क्यों न हो जाओ समझ किताबे पढ़ने से नहीं आती हमारी अम्मा ने कोई दर्जा पास नहीं किया और दादा भी शायद पांचवे छटवे जमात के आगे नहीं गए लेकिन हम दोनों चाहें सारी दुनिया की विद्या पढ़ने अम्मा और दादा को हमें समझाने और सुधारने का अधिकार हमेशा रहेगा केवल इसलिए नहीं कि वे हमारे जन्म दाता है बलकि इसलिए उन्हें दुनिया का सबसे ज़्यादा तजर्वा है और रहेगा अमेरिका में किस तरह की राज विवस्ता है और आठवे हिन्री ने कितने विवहा किये और आकाश में कितने नक्षत रहें ये बाते चाहें उन्हें ना मालूमो लेकिन हजारों ऐसी बाते हैं जिनका ग्यान उन्हें हमसे और तुमसे ज्यादा है देव ना करें आज मैं बीमार हो जाओ तो तुमारे हाथ पाँ फूल जाएंगे दादा को तार देने के सिवा तुमें और कुछ ना सूझेगा लेकिन तुमारी जगे पर दादा हो तो किसी को तार ना दे ना घबराएं ना बदहवास हो पहले खुद मरज पहचान कर इलाज करेंगे उसमें सपलना हुए तो किसी डॉक्टर को बुलाएंगे बीमारी तो खैर बड़ी चीज है हम तुम तो इतना भी नहीं जानते कि मैने भर का खर्च मैने भर कैसे चले जो कुछ दादा भेजते हैं उसे हम 20-22 तक खर्च कर डालते हैं और पैसे पैसे को महताज हो जाते हैं नाश्ता बंद हो जाता है धोबी और नाई से मूँ चुराने लगते हैं लेकिन जितना आज हम और तुम खर्च कर रहे हैं उसके आधे में दादा ने अपने उम्र का बड़ा भाग इज़त और नेकनामी के साथ निभाया है और एक कुटुम का पालन किया है जिसमें सब मि घर इंतिजाम कौन करता है उनकी बोड़ी मा हैड मस्टर साब की डिकरी यहां आकर बेकार हो गए पहले खुद घर का इंतिजाम करते थे खर्च पूरा ना पड़ता था करजदार रहते थे जबसे उनकी माता जी ने प्रभंध अपने हाथ में ले लिया है जैसे घर में लक पड़का भी प्रियोग कर सकता हूँ मैं जानता हूँ तुम्हें मेरी बातें जहर लग रहे हैं मैं उनकी इस नई युक्ती से नतमस्तक हो गया मुझे हाथ सच मुझ अपनी लगुता का अनुभा हुआ और भाई साब के प्रती मेरे मन में शृधा उत्पन हुए मैंने सज कोई ये उड़ाने को मना नहीं करता मेरा जी भी लग चाता है लेकिन क्या करूँ खुद बे रहा चलूँ तो तुमारी रक्षा कैसे करूँ ये करतब भी तो मेरे सिर पर है सैयोग से उसी वक्त एक कटा हुआ कनकौवा हमारे उपर से गुजरा उसके डोर लटक रही थी ल मैं पीछे पीछे दोर रहा था